चार्चानक हमेशा कहा करते थे कि अगर इंसान चाहे तो कुछ भी कर सकता है इंसान ही है जो एक पहार को काट के रास्ता बना लेता है इंसान नहीं है जो लोहे को पिगला के उसका अकार बदल देता है अगर इंसान अपने जीवन में कुछ करना चाहता है तो उसको कोई नहीं रोक सकता है बस बात यहीं पर होती है दोस्त कि करना क्या चाहता है करना चाहता भी है या नहीं करना चाहता है अगर सही में करना चाहता है त अपने आपको कम नहीं समझना चाहिए, और किसी से कम नहीं आकना चाहिए, क्योंकि भगवान इस धर्ती पे जिस भी इंसान को जनम दिया है, उसके साथ एक खास चीज उसको दिया है, इस धर्ती पे आने वाले हर एक ब्यक्ति के अंदर एक खास चीज होता है, अगर वही खा चायों तक जाता है कि उसको कोई पकर ister नहीं सकता और अपनी जीवन में इतना तरक्गी करता है कि दुनिया उसको देखते रहे जाता है लेकिन अक्सर लोग इस चीजब को नहीं समझ पाते हैं दूसरे को हमेसा देखते रहते हैं लेकिन दोस्त एक बात हमेशा याद रखना अगर आप इस धर्ती पे जनम लिए हो तो आपके अंदर कोई ना कोई एक खास चीज होगा जिसको आपको पहचानने की जरूरत है बस आप उसको एक बार पहचान लो उसके बाद की हार खुसी आपके कद्मों में होगी आपका हर सपना के कि इस पूर्म में होगा अप जोंचोंगे हर एक चीज पूरा करोगे लेकिन किसी से कम مت समझना खुद को अपने आपको और ना ही कभी किसी से कम आखना अपने आपको किवकि हर एक ब्यक्ति में कुछ न कुछ खास जरूर है जब एक इंसान अपनी मेहनत और लगन से अपने लक्ष को पड़ाप्त करता है तो उसका लगन मेहनत सब कुछ देखते हुए दोस्त उसका सत्रू भी उसके पीठ पीछे उसका तारीफ करता है एक बात हमेशा इस चीश को याद रखना जो भी ब्यक्ति अपने जीवन में हमेशा याद रखना अपने जीवन में जो भी करना है ना मेहनत और लगन के साथ करो कौन क्या बोलता है नहीं बोलता है कौन आपके साथ चलता है नहीं चलता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि आचार चानक के हमेशा इस बात को खहते थे कि जो भी ब्यक्ति अ मेहनत और लगन के साथ अपने लक्च को प्राप्त करता है उसका हर एक सत्रू उसके पीठ पीछे उसका प्रसंसा करता है इतियास गवाहिए दोस्त इस चीशको जाकर पर सकते हो देख सकते हो और जो भी व्यक्ति अपने जीवन में कुछ करना चाहता है उसके लिए तीन सकता step by step तीनों चीजों को जानने की जरूरत है समझने की जरूरत है और अपने life के recording हमेशा के लिए उसको apply करने का जरूरत है सबसे पहले नंबर में आता है ग्यान एक बात हमेशा याद कर सकते हो आपको कोई नहीं रोक सकता है इसलिए आपको हमेशा ग्यान लेते रहना चाहिए चाहे जहां से भी मिले उससे कोई फर्क नहीं परता है फर्क बस इससे परता है कि आपका लिया हुआ ग्यान आपके लिए कितना काम समाता है तो हमेशा आप इस चीश को ध्यान में रखो सेकेंड अपने कौसल कई रिद्धी हमेशा करते रहो ऐसे समझ सकते हो सब्सक्राइट के रिकार्डिंग आप अपने स्कील को हमेशा डेवलप करते रहो क्योंकि एक व्यक्ति को सफल बनाने के लिए मौस्ट के हिसाब से तभी जब आप अपने स्कील अपडेट करते हो तभी आपको हर चीज मिलती है जो आप आना चाहते हो तीसरा मौस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्त संसकार वानी बनो संसकार अपने अंदर में लाओ क्योंकि जिस ब्यक्ति के अंदर ग्यान इसकील और संसकार आत कोई भी नहीं आ सकता है और उसको अपने जीवन में आगे भरने से कोई नहीं रोक सकता है इसलिए दोस्त आपको अपने लिए थोड़ा सा संसकार लाना होगा क्योंकि संसकार मौस्ट इंपोर्टन चीज है दोस्त और सामने वाले के लिए आपका respect क्या है आप उसको कितने respect देते हो या करते हो most important तीन चीज़े दोस्त अगर जीवन में हमेशा के लिए चमकना है तो अपने life में इस चीज़ को apply कर लो और हमेशा के लिए इसको follow करते चले जाओ इस दुनिया का कोई इंसान आपको सफल और कमयाव होने से नहीं रोख पाएगा तो दोस्त आज के लिए बस इतना है कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ Thanks